दोजार निस के लोग सभा चुनाव से पहले तीन बीज़पी शासित राज्य, मध्यप्रदेश, राजस्तान और 36 कड में विधान सभा के चुनाव होने हैं जब बीज़पी से निपटने के लिए कॉंग्रिस विकास को मुद्दा बना कर सरकार को खेरने की तयारी कर रही है तीनों राज्यों में पार्टी विकास की खोश थीम से अभियान चलाएगी और लोगों के वीड जाकर सरकार की नाकामिया गिनाएगी बताया जा रहा है कि इसके शुरुवात 36 कर से होगी पेम मूदी का विकास कहां गया विकास पागल हो गया है गुजरात में पागल विकास ने कॉंग्रिस को जिस तरह से आगे बढ़ाया था उसी से हुचसाहित कॉंग्रिस ने अब मध्यप्रदेश, राजिस्थान और 36 कडवे होने वाले विधान सभा चुनाव में भी विकास को ही मुद्दा बनाने का फैसला लिया है लेकिन इस बार पार्टी खोच चुके विकास की खोच करेगी कॉंग्रिस सूतरों के मताबिक, कॉंग्रिस न राजों में युवाव को रोजकार, शिक्षा विवस्था की हालत और जमीनी स्तर पर कितना विकास हुआ इसकी सच्चाही जानने के लिए जनता के बीच उतरेगी बताया जा रहा है कि पार्टी ने अपनी छातरीकाई NSUI को इसके लिए तयार रहने को कहा है कॉंग्रिस के कारेकरता आमजन तक पहुच कर लोगों को सच काईना दिखाएंगे और उनसे अपील करेंगे कि वे मुख्यमंत्री को पत्र लिख कर बताएं कि विकास कही खो गया है बताया जा रहा है कि इस अभियान की शुरुआज सीम रमन सिंग के गड़ चट्यसगड़ से हुगी जहां पार्टी शिक्षा और रोजकार को मुद्दा बनाने की तयारी कर रही है चट्यसगड़ के अलावा राजिस्थान में भी पार्टी ने चुनाव को देखते हुए युवाओं पर ध्यान के इंद्रित किया है कहा जा रहा है कि सूबे में खाली पड़े दो लाग सरकारी पदों का मुद्दा उठा कर कॉंग्रिस राजे सरकार को खेरेगी जबकि मध्यप्रदेश में कॉंग्रिस कृशी और किसान की समस्याओं पर फोकस करती देख रही है तीनों राज्यों के लिए सरकार ने अलग-अलग मुद्दों पर काम करना शुरू कर दिया है कॉंग्रिस जल्दी अपने अभियान का आगास कर पीम मोधी को उनके वादे याद दिलाएगी वैसे गुजुराद में तो पागल विकास ने कॉंग्रिस की काफी मदद की थी लेकिन इन दीन राज्यों में कॉंग्रिस का ये अभियान क्या रंग लाता है ये देखना बाकी होगा डिवी लाइफ के रिपो